Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को BSc agriculture 3rd semester का एक विषय dairy science का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं, हमारा जो सबसे पहला टॉपिक है वो रहेगा श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति से आप क्या समझते हैं, इनके उद्देश्यों एवं उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। तो लॉन्ग क्वेश्चन है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको करने में। तो श्वेत क्रांति क्या होता है? श्वेत क्रांति आप लोगों को पता है कि दूध से संबंधित है। श्वेत क्रांति का एक और नाम है कौन सा? Flood operation. इसको दुग्ध क्रांति भी कहते हैं। श्वेत क्रांति को दुग्ध क्रांति, फ्लड ऑपरेशन, फ्लड योजना या श्वेत क्रांति कहते हैं। तो चलिए देखते हैं श्वेत क्रांति होता क्या है। तो भारत में दोस्तों एक समय ऐसा था कि दूध की जो पर्याप्त मनुष्य मात्रा है वो उतनी नहीं थी, तो इसके लिए ये योजना लाई गई थी। इस योजना के जो शुरुआत किया था दोस्तों इस योजना का, उनका नाम है प्रोफेसर वर्गीज कुरियन। चलिए देखते हैं क्या होता है। भारत में दुग्ध उत्पादन के सुधार के लिए उपयोग किए जाने वाले पैकेज कार्यक्रम को श्वेत क्रांति के रूप में जाना जाता है। भारत में मतलब क्या देख रहे हैं, श्वेत क्रांति। तो भारत में दुग्ध उत्पादन के सुधार के लिए उपयोग किए जाने वाले पैकेज कार्यक्रम को श्वेत क्रांति कहते हैं। इसे फ्लड ऑपरेशन के नाम से भी जाना जाता है। तो दुग्ध क्रांति को ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना जाता है। सहकारी समूहों के माध्यम से डेयरी विकास को व्यवस्थित करने के लिए सन 1970 में, कब दोस्तों डेयरी जो हमारा श्वेत क्रांति है वो कब बनाया गया था, कब हुआ था? 1970 में। कब? 1970 में। सहकारी समूहों के माध्यम से डेयरी विकास को व्यवस्थित करने के लिए 1970 में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड बनाया गया था। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड मतलब दोस्तों national dairy development board, national dairy development board कब बनाया गया था? सन 1970 ईस्वी में बनाया गया था। तो सहकारी समूहों के माध्यम से डेयरी विकास को व्यवस्थित करने के लिए सन 1970 में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड बनाया गया था, जिसने भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत को प्रोफेसर वर्गीज कुरियन भारत की श्वेत क्रांति के जनक थे। भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत की जनक कौन थे दोस्तों? प्रोफेसर वर्गीज कुरियन। तो ये प्रोफेसर वर्गीज कुरियन थे, ये क्या थे? ये श्वेत क्रांति के जनक थे। तो एक नंबर में पूछ भी सकता है कि श्वेत क्रांति के जनक कौन थे और श्वेत क्रांति कब आई थी। तो श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर प्रोफेसर वर्गीज कुरियन है और यह सन 1970 ईस्वी में आया था। इसका एक और नाम है क्या? ऑपरेशन फ्लड योजना। तो सहकारी समूह के माध्यम से डेयरी विकास कार्यक्रम शुरू करने वाला गुजरात पहला राज्य था। सहकारी समूह के माध्यम से जो डेयरी विकास कार्यक्रम हुआ उसको शुरू करने वाला गुजरात पहला राज्य था। अब देखेंगे श्वेत क्रांति का उद्देश्य क्या था। श्वेत क्रांति का उद्देश्य, श्वेत क्रांति का उद्देश्य। तो अभी तक हमने देखा श्वेत क्रांति क्या होता है, अब देखेंगे श्वेत क्रांति का उद्देश्य क्या है। तो सहकारी समिति का प्राथमिक लक्ष्य चीलिंग प्लांट में दूध खरीदना, परिवहन करना और स्टोर करना था। सहकारी समिति का प्राथमिक लक्ष्य क्या था? पहला लक्ष्य यही था कि चीलिंग प्लांट में दूध खरीदना, मतलब दोस्तों जो चील मतलब लोग समझते हैं, जाते हैं जब पेप्सी वेप्सी लेने तो बोलते हैं एकदम चील दीजिएगा, तो ऐसा ही इसमें भी चील होता है, मतलब ठंडा। तो सहकारी समिति को प्राथमिक लक्ष्य क्या था? चीलिंग प्लांट में दूध खरीदना, परिवहन करना और स्टोर करना। कहने वाले या दोस्तों एक ठंडा चीलिंग प्लांट मतलब समझिएगा, चीलिंग प्लांट मतलब एक दोस्तों गाड़ी होती है, उसके पीछे एक ऐसी व्यवस्था लगा रहता है जिसमें दोस्तों दूध को स्टोर किया जाता है और वही दूध को ठंडा भी कर दिया जाता है। तो दोस्तों उसी को चीलिंग प्लांट कहते हैं। आप लोग देखते होंगे जब डेयरी वाले आते हैं दूध लेने, तो वो लोग जो आते हैं तो उनमें चीलिंग प्लांट लगा हुआ होता है पहले से। तो सहकारी समिति का पहला उद्देश्य यही था कि जो चीलिंग प्लांट है उसमें क्या करना, दूध को खरीदना। सबसे दूध को खरीदते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, उसको परिवहन करते हैं, एक देश से दूसरे जगह, एक राज्य से दूसरे राज्य में लेकर जाते हैं और उसको क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। तो यह अब दोस्तों श्वेत क्रांति का पहला उद्देश्य था। दूसरा उद्देश्य इसका क्या था? दूसरा उद्देश्य था कि पशु चारे की आपूर्ति जो थी उसको पूर्ण करना, पशु चारे की आपूर्ति को पूर्ण करना। तीसरा इसका उद्देश्य था कि भारत को दुनिया में सबसे ज्यादा दुग्ध उत्पादन करने वाले देशों की श्रेणी में लाना। भारत को दुनिया में सबसे ज्यादा दूध उत्पादन करने वाले देशों की श्रेणी में लाना। और दोस्तों भारत आ भी गया है। अब देखेंगे उपलब्धि। उपलब्धि में देखिएगा दोस्तों अभी भारत अब आ भी गया है इसमें दोस्तों विश्व में सबसे ज्यादा दूध उत्पादन करने वाले देशों की श्रेणी में। तो श्वेत क्रांति दूध उत्पादन बढ़ाने के लिए भारत सरकार द्वारा किया गया सबसे सफल उपाय था। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन बढ़ाने के लिए भारत सरकार द्वारा किया गया सबसे सफल उपाय था। भारत के लिए इसके बहुत लाभकारी प्रभाव है। भारत के लिए इसके क्या दोस्तों बहुत सारे लाभकारी प्रभाव है। जैसे डेयरी विकास के लिए श्वेत क्रांति उतना ही आवश्यक है जितना अनाज उत्पादन के लिए हरित क्रांति। जैसे दोस्तों हरित क्रांति कब आई थी? जब दोस्तों खाने को नहीं था, बहुत कितने लोग भूखे रह जाते थे। तो उस टाइम हरित क्रांति आई थी। हरित क्रांति के जनक कौन थे? MS Swaminathan. तो हरित क्रांति इसलिए आई थी कि उस समय खाने के लिए नहीं था, इसीलिए दोस्तों श्वेत क्रांति भी इसीलिए आई थी, दूध क्रांति भी, क्योंकि दोस्तों जो प्रति मनुष्य पर दूध की मात्रा है वह व्यवस्थित नहीं थी, किसी के लिए था किसी के लिए नहीं था। तो इसकी वजह से दोस्तों श्वेत क्रांति आई थी और इसे भारत को उपलब्धि भी मिली। तो यही कहा जा रहा है कि जिस प्रकार से फसल उत्पादन के लिए या अनाज उत्पादन के हरित क्रांति जरूरी थी, उसी प्रकार दुग्ध उत्पादन के लिए जो हमारा ऑपरेशन फ्लड योजना या दुग्ध क्रांति है यह भी जरूरी था। इसकी सफलता गाय प्रजनन में सुधार और आधुनिक तकनीक के कार्यान्वयन पर आधारित होती है। इसकी जो सफलता होती है वह गाय प्रजनन में सुधार और आधुनिक तकनीक के कार्यान्वयन पर आधारित होती है। आज भारत दुग्ध उत्पादन में विश्व का नेतृत्व करने के मामले में संयुक्त राज्य अमेरिका को भी पीछे छोड़ चुका है। आज दोस्तों भारत दुग्ध उत्पादन में विश्व का नेतृत्व करने के मामले में संयुक्त राज्य अमेरिका को भी पीछे छोड़ चुका है। और एक समय ऐसा था कि यहाँ पर सबको खाने के लिए दूध नहीं था। दोस्तों यही थी हमारी उपलब्धि। तो हमने बता दिया आप लोगों को ऑपरेशन फ्लड योजना या श्वेत क्रांति क्या होता है, श्वेत क्रांति का उद्देश्य, श्वेत क्रांति की उपलब्धियां। आगे देखेंगे platform milk test. Platform milk test, milk test, इसे चबूतरा परीक्षण कहता है। कभी कभी बोल देता है कि प्लेटफॉर्म मिल्क टेस्ट क्या होता है। तो प्लेटफॉर्म मिल्क टेस्ट क्या होता है? तो प्लेटफॉर्म का मतलब समझ रहे होंगे आप लोग, जिस स्थान पे हैं उसी स्थान पे बिना किसी टेक्निक के दोस्तों आप लोग जब दूध को क्या करते हैं, टेस्ट कर लेते हैं, टेस्ट करके बता देते हैं, तो दोस्तों उसी को कहा जाता है प्लेटफॉर्म मिल्क टेस्ट। वह परीक्षण जो बिना प्रयोगशाला के कम समय में किया जाए और जिनके लिए मूल्यवान उपकरणों की आवश्यकता न पड़े तथा जिन्हें दूध प्राप्ति के स्थान पर तुरंत कर लिया जाए, उसी को प्लेटफॉर्म मिल्क टेस्ट कहते हैं। इस परीक्षण में क्या करते हैं, दूध को चख कर, सूंघ कर, रंग इत्यादि को देखकर उनकी श्रेणीकरण कर दिया जाता है। तो प्लेटफॉर्म मिल्क टेस्ट यही होता है दोस्तों। प्लेटफॉर्म से मतलब समझिएगा कि जिस स्थान पर हैं उसी स्थान पर आप लोग मिल्क का टेस्ट कर देंगे। तो प्लेटफॉर्म मिल्क टेस्ट क्या होता है? वह टेस्ट जो बिना प्रयोगशाला के कम समय में किया जाए और जिसके लिए मूल्यवान उपकरणों की आवश्यकता न पड़े, जिन्हें दुग्ध प्राप्ति के स्थान पर तुरंत कर लिया जाए, जहां पे आप दुग्ध प्राप्त करने वहां पे तुरंत कर लिया जाए, तो इसी प्रक्रिया को प्लेटफॉर्म मिल्क टेस्ट कहते हैं। इन परीक्षणों में दुग्ध को चख कर या दूध को चख कर, सूंघ कर तथा रंग इत्यादि को देखकर श्रेणीकरण किया जाता है। आगे चलते हैं, देखते हैं खीस। खीस को परिभाषित कीजिए। खीस आप लोग जानते होंगे खीस क्या होता है। इसे अंग्रेजी में कहते हैं कोलेस्ट्रम। क्या कहते हैं? कोलेस्ट्रम।
तो डिलीवरी के बाद जो स्तनों से पहला दूध निकलता है या पहला दूध आता है उसे कोलेस्ट्रम या खीस कहते हैं। ये दूध डिलीवरी के आखिरी महीने और डिलीवरी के कुछ दिन बाद तक आता है। इस दूध से नवजात शिशु को कई तरह के लाभ मिलते हैं। इसका रंग पीला या संतरी या गाढ़ा होता है। कभी कभी ये साफ और पतला भी हो सकता है। तो दोस्तों खीस क्या होता है? तो जब दोस्तों गाय या कोई भी पशु हुआ जब बच्चा देता है, जैसे हमारी गाय होगी, भैंस होगी, बकरी हो गई, तो दोस्तों क्या होता है उसका जो पहला दूध निकलता है वह दूध बहुत गाढ़ा होता है, एकदम पीला दूध होता है। वह दोस्तों जो दूध होता है उसी को खीस कहते हैं। ठीक है दोस्तों, गाय में उससे इनरी बनती है तो उसी को खीस कहते हैं। तो डिलीवरी के बाद जो स्तनों से पहला दूध निकलता है उसे कोलेस्ट्रम कहते हैं। ये दूध डिलीवरी के आखिरी महीनों और डिलीवरी के कुछ दिन बाद तक आता है। इस दूध से जो नवजात शिशु होता है उसको कई तरह के लाभ मिलते हैं। इसका रंग पीला या संतरी या गाढ़ा होता है। कभी कभी ये साफ और पतला भी हो सकता है। तो यह था दोस्तों खीस। आगे चलते हैं, देखेंगे ओवर रन क्या होता है। क्या देखेंगे? Over run. तो ओवर रन क्या होता है? ओवर रन मक्खन की वह मात्रा होती है जो मक्खन तथा उस वसा की मात्रा के अंतर से प्राप्त होती है जो इस मक्खन के बनाने में प्रयोग की गई है। ओवररन मक्खन की वह मात्रा होती है जो मक्खन तथा उस वसा की मात्रा के अंतर से प्राप्त होती है जो इस मक्खन को बनाने में प्रयोग होती है। मक्खन बनाने में प्रयोग होने वाली वसा की मात्रा तथा इनसे तैयार हुए मक्खन की मात्रा में जो अंतर होता है वही ओवररन कहलाता है। तो मक्खन में कभी कभी पूछता है कि ओवररन प्रतिशत का सूत्र लिखिए, तो कैसे लिखेंगे? मक्खन में ओवररन प्रतिशत का सूत्र होता है क्या? मक्खन में वसा विहीन पदार्थों की मात्रा, मक्खन में वसा विहीन पदार्थों की मात्रा बटा में मक्खन में वसा की मात्रा, मक्खन में वसा की मात्रा गुणे 100। तो मक्खन में ओवररन का सूत्र क्या होता है? मक्खन में वसा विहीन पदार्थों की मात्रा बटा मक्खन में वसा की मात्रा गुणे 100। अब ओवररन क्या होता है मैंने आप लोग को बता दें कि ओवररन मक्खन की वह मात्रा होती है जो मक्खन तथा उस वसा की मात्रा के अंतर से प्राप्त होती है जो इस मक्खन के बनाने में प्रयोग होती है। मक्खन बनाने में प्रयोग होने वाली वसा की मात्रा, मक्खन को बनाने में जो प्रयोग होने वाली वसा की मात्रा होती है, इससे तैयार हुए मक्खन की मात्रा में जो अंतर होता है वही ओवररन कहलाता है। तो आप लोग इसको समझ गए होंगे ओवररन को। आगे देखेंगे संघनित दूध क्या है। क्या देखेंगे? संघनित दूध।
संघनित दूध। तो संघनित दूध क्या होता है? तो ताजे दूध के आंशिक या पूर्ण वाष्पीकरण द्वारा तैयार दुग्ध पदार्थ को ही क्या कहते हैं? संघनित दूध कहते हैं। जब जल की कुछ मात्रा और दूध में से निकाल दिया जाता है और शक्कर को दूध में मिला दिया जाता है तो ऐसे पदार्थ को ही संघनित दूध कहा जाता है। संघनित दूध क्या होता है? तो संघनित दूध वह दूध होता है जिसमें जल की कुछ मात्रा को दूध में से निकाल दिया जाता है और शक्कर को दूध में मिला दिया जाता है, तो ऐसे ही पदार्थ को क्या कहते हैं? संघनित दूध कहते हैं। आगे देखेंगे वाष्पित दूध। थोड़ा सा ही अंतर है वाष्पित दूध और संघनित दूध में। वाष्पित दूध, तो यदि दूध में वाष्पीकरण के पश्चात शक्कर नहीं मिलाई जाती है तो ऐसे पदार्थ को ही वाष्पीकरण या वाष्पित दूध कहा जाता है। यदि दूध में वाष्पीकरण के पश्चात शक्कर नहीं मिलाई जाती है तो ऐसे पदार्थ को ही वाष्पित दूध कहते हैं। तो इसको भी समझ गए होंगे। आगे चलते देखते हैं पाश्चुरीकरण क्या होता है। क्या? पाश्चुरीकरण। दोस्तों पाश्चुरीकरण हो गया और आपका हंसा टेस्ट हो गया और आपका जो मैंने आपको सबसे पहला क्वेश्चन बताया कौन सा, श्वेत क्रांति, ये सब 100% क्वेश्चन आने वाले हैं एग्जाम में। तो पाश्चुरीकरण क्या होता है? पाश्चुरीकरण का मान या पाश्चुरीकरण का नाम फ्रांस के प्रसिद्ध वैज्ञानिक लुइस पाश्चर के नाम पर रखा गया है। पाश्चुरीकरण का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो फ्रांस के एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे कौन? Louis Pasteur. Louis Pasteur, Louis Pasteur के नाम पर पाश्चुरीकरण का नाम रखा गया है। पाश्चुरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें दूध को कम से कम 63 डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट के लिए या 72 डिग्री सेल्सियस पर 15 सेकेंड के लिए गर्म किया जाता है, जिससे दूध में उपस्थित रोगजनक सूक्ष्मजीव नष्ट हो जाते हैं और तुरंत 5 डिग्री सेल्सियस ताप पर ठंडा कर लिया जाता है। तो पाश्चुरीकरण क्या होता है? पाश्चुरीकरण वह प्रक्रिया होती है जिसमें दूध को कम से कम 63 डिग्री सेल्सियस और 63 डिग्री सेल्सियस पर कितने मिनट के लिए? 30 मिनट के लिए, और 72 डिग्री सेल्सियस पे कितने सेकेंड के लिए? 15 सेकेंड के लिए गर्म किया जाता है, जिससे दूध में उपस्थित रोगजनक सूक्ष्म जीव, बैक्टीरिया, वायरस जैसे होते हैं सूक्ष्म जीव, वह नष्ट हो जाते हैं और फिर बाद में तुरंत दूध को 5 डिग्री सेल्सियस ताप पर ठंडा कर लिया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? पाश्चुरीकरण का उद्देश्य क्या है? तो पाश्चुरीकरण का उद्देश्य यही है कि दूध को अधिक लंबे समय तक सुरक्षित रखना। क्या? दूध को अधिक लंबे समय तक सुरक्षित रखना। जब हम इसको ज़्यादा हीटिंग पे गर्म कर देंगे कम से कम 63 डिग्री सेल्सियस पर, तो दोस्तों क्या होगा, इसमें जो सूक्ष्मजीव पाए जाते हैं जिसकी वजह से हमारा दूध खराब होता है वह सब नष्ट हो जाएंगे, वह सब मर जाएंगे। तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से हमारा जो दूध है वह ज़्यादा टाइम तक रह सकता है सुरक्षित। अगला, रोगजनक जीवाणुओं को नष्ट करना। जो दोस्तों रोग फैलाने वाले जीवाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, उनको क्या करना, नष्ट करना। अगला है दूध के संचय गुणों को बढ़ाना। दूध का दोस्तों जो संचय गुण होता है उस वह बढ़ जाता है, किससे, पाश्चरीकरण से। अगला है यह दूध में थक्का नहीं जमने देता है। तो पाश्चरीकरण जो होता है वह दूध में थक्का नहीं जमने देता है। आगे देखेंगे खीर क्या होता है। खीर, खीस नहीं, मैं खीर बोल रहा हूँ, खीस मैंने बता दिया है। तो खीर क्या होता है, खीर एक प्रकार का मिष्ठान होता है। इस पदार्थ की तैयारी खोआ की भांति ही होती है, परंतु इसमें अपेक्षाकृत खोआ से अधिक पानी होता है, जिसे चावल को दूध में पकाकर बनाया जाता है। खीर को पायस भी कहा जाता है। देखिए तो ध्यान दीजिएगा, एक नंबर पूछ देगा पायस क्या होता है तो आप लोग कंफ्यूज हो जाइएगा। तो पायस क्या होता है, पायस खीर को ही कहते हैं। खीर कैसे बनता है सभी लोग जानते हैं। तो उम्मीद करते हैं अभी तक जितना था समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, अब देखेंगे हंसा परीक्षण, हंसा टेस्ट। हंसा टेस्ट, तो हंसा टेस्ट क्या होता है, तो यह एक प्रकार का परीक्षण होता है। यह परीक्षण एक प्रतिरक्षी विज्ञान परीक्षण होता है। यह परीक्षण क्या होता है, एक प्रतिरक्षी विज्ञान परीक्षण होता है, इम्यूनोलॉजिकल परीक्षण होता है। जिस दूध का परीक्षण हमें करना है, क्या करेंगे, उसमें जितना दूध लिए, जैसे मान लीजिए आधा लीटर दूध लिए हैं तो इसमें आधा लीटर का 4 गुना इसमें पानी मिला देंगे। पानी मिलाने के बाद क्या करेंगे, इस पानी मिले हुए दूध में एक बूंद एंटी सीरम मिला देंगे। यह एंटी सीरम हम कहाँ से प्राप्त करेंगे, तो यह एंटी सीरम हम खरगोश से भैंस के दूध की प्रोटीन का इंजेक्शन लगाकर प्राप्त किया जाता है। यह जो सीरम होता है उसको कैसे प्राप्त किया जाता है, खरगोश से भैंस के दूध की प्रोटीन का इंजेक्शन लगाकर प्राप्त किया जाता है। तो यदि पूछ दिया कि जब हम लोग हंसा परीक्षण करते हैं तो उसमें जो सीरम होता है उसको हम कहाँ से प्राप्त करते हैं, तो आप लोग बता दीजिएगा कि खरगोश से प्राप्त करते हैं। कैसे, तो खरगोश से भैंस के दूध की प्रोटीन का इंजेक्शन लगाकर प्राप्त किया जाता है। एंटी सीरम के दूध में मिलाने से एक विशेष प्रकार की अवक्षेपी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा भैंस के दूध की उपस्थिति का ज्ञान होता है। तो ये दोस्तों हंसा टेस्ट था, हंसा परीक्षण। फिर सुनिएगा हंसा परीक्षण क्या होता है। हंसा परीक्षण वह परीक्षण होता है जिसमें हमें जिस दूध का परीक्षण करना है उसमें उस दूध का 4 गुना पानी मिलाकर एक बूंद एंटी सीरम डाल देंगे, जिससे उसमें एक प्रकार की अवक्षेपी प्रक्रिया उत्पन्न हो जाएगी, जिसके द्वारा भैंस के दूध की उपस्थिति का ज्ञान होता है। तो हंसा टेस्ट परीक्षण इसीलिए किया जाता है कि भैंस के दूध का ज्ञान हो जाए। और यह आगे पूछ जाए कि इसका सीरम कहाँ से प्राप्त करते हैं, तो खरगोश से भैंस के दूध की प्रोटीन का इंजेक्शन लगाकर इसे प्राप्त किया जाता है। आगे चलते हैं, आगे देखेंगे डेयरी के बर्तन धोने का सिद्धांत क्या है, डेयरी का बर्तन क्यों धोते हैं, इसका धोने का क्या सिद्धांत है। तो डेयरी के बर्तन को धोने का मुख्य उद्देश्य बर्तनों तथा यंत्रों से दूध अथवा दुग्ध ठोस पदार्थों को साफ करना होता है। जैसे दोस्तों हम जिस बर्तन में दूध रखे हैं देखेंगे उसमें दूध लगा रहता है, तो उसको साफ करना दोस्तों इसका उद्देश्य है, ताकि जो बर्तन की सतह वह साफ हो, स्वच्छ रहे और इन बर्तनों एवं यंत्रों के निर्जमीकरण करने में कोई सुविधा हो सके। यदि निर्जमीकरण करने से पहले दूध अथवा दूध के ठोस पदार्थों को बर्तन से ठीक प्रकार से साफ नहीं किया गया तो निर्जमीकरण करने के पश्चात यह ठोस पदार्थों एवं यंत्रों की सतह पर ही सूख जाते हैं, जिनके साफ करने पर बर्तन में छोटे छोटे गड्ढे पड़ जाते हैं और बर्तन सदैव के लिए खराब हो जाता है। तो दोस्तों बर्तन क्यों धोया जाता है? जैसे मान लीजिए यही मेरा बर्तन है, ठीक है, यदि इसमें किनारे किनारे पे क्या लगा रहेगा, दूध लगा रहेगा, तो यदि हम इसको साफ नहीं करेंगे, पहली बात तो इसको साफ कर देना चाहिए। यदि साफ नहीं करेंगे तो हमारा जो स्टेरिलाइजेशन होता है, निर्जमीकरण होता है, उस प्रक्रिया में क्या होगा, यदि इसको साफ नहीं किया रहेगा तो इसमें चिपक लेगा दोस्तों। उसके बाद इसको साफ करने में छोटे छोटे गड्ढे बन जाएंगे, जिससे हमारा बर्तन जो है खराब हो जाएगा। इसलिए डेयरी का बर्तन हमें धो लेना चाहिए। तो इसको दोस्तों ठंडे पानी से धोना चाहिए, सोडा के गर्म घोल से रगड़ कर धोना चाहिए, गर्म पानी से धोना चाहिए। अब बात आती है, मैंने बताया स्टेरिलाइजेशन किया जाता है। स्टेरिलाइजेशन होता क्या है? तो यह भाप होता है, उबलता हुआ पानी और क्लोरीन घोल प्रयोग में लाया जाता है। इसमें यदि क्लोरीन विलयन प्रयोग किया गया तो इसके पश्चात पानी से सज्जा को धोने की भी आवश्यकता होती है। तो यह था दोस्तों डेयरी के बर्तन धोने का सिद्धांत। आगे देखेंगे टोन्ड मिल्क। कौन सा मिल्क? Toned milk. ये दोस्तों एग्जाम में बहुत बार पूछा है टोन्ड मिल्क। तो टोन्ड मिल्क क्या होता है? तो पूर्ण रूप या पूर्ण दूध में पानी तथा सपरेटा दूध के पाउडर को मिलाकर टोन्ड मिल्क प्राप्त किया जाता है। टोन्ड मिल्क क्या होता है? पूर्ण दूध में पानी तथा सपरेटा दूध के पाउडर को मिलाकर टोन्ड मिल्क प्राप्त किया जाता है। इसमें PFA act मतलब दोस्तों प्रिवेंशन ऑफ फूड अडल्ट्रेशन के अनुसार वसा तथा वसा रहित ठोस की न्यूनतम मात्रा 3 तथा 8.5% तक निर्धारित की गई है। तो टोन्ड मिल्क क्या होता है? तो पूर्ण दूध में पानी तथा सपरेटा दूध के पाउडर को मिलाकर टोन्ड मिल्क प्राप्त किया जाता है। इसमें PFA act के अनुसार वसा तथा वसा रहित ठोस की न्यूनतम मात्रा 3 तथा 8.5% निर्धारित की गई है। भैंस के दूध जिसमें वसा की प्रतिशत मात्रा अधिक होती है, उसमें पानी मिलाकर वसा तथा वसा रहित ठोस पदार्थों की प्रतिशत मात्रा कम हो जाती है। इस मिश्रण में सपरेटा दूध मिलाकर वसा रहित ठोस पदार्थों की प्रतिशत मात्रा बढ़कर शुद्ध दूध के बराबर हो जाती है।
इस प्रकार से बना दूध न तो पूर्ण शुद्ध दूध और न ही मानकीकृत दूध कहलाता है। इस दूध का नाम टोन्ड मिल्क होता है। यह मिल्क जो होता है मुंबई दुग्ध योजना वालों ने रखा है इसका नाम। टोन्ड मिल्क किसने रखा है? मुंबई दुग्ध योजना वालों ने रखा है। तो यह था दोस्तों टोन्ड मिल्क। टोन्ड मिल्क मैंने बता दिया, ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे देखेंगे हम लोग स्टैंडर्डाइज्ड मिल्क, मतलब दोस्तों दुग्ध मानकीकरण क्या होता है। क्या? दुग्ध मानकीकरण। दोस्तों सब मैं जो बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत अच्छे से समझा भी रहा हूँ आप लोगों को। दुग्ध मानकीकरण क्या होता है? तो दुग्ध अथवा क्रीम में वसा एवं ठोस पदार्थों की मात्रा को एक खास प्रतिशत पर निर्धारित करने की प्रक्रिया को ही मानकीकरण कहते हैं। दूध अथवा क्रीम में ठोस पदार्थों की मात्रा को एक खास प्रतिशत पर निर्धारित करने की क्रिया को ही मानकीकरण कहते हैं। ये 5.9% क्या होती है वसा और 8.5% वसा रहित ठोस पदार्थ होती है। दूध मानकीकरण को अंग्रेजी में टोनिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? टोनिंग या ब्लेंडिंग भी कहते हैं, इसे ब्लेंडिंग भी कहते हैं। मैं सभी को विस्तार में बताऊंगा आगे, मैं अभी बस थोड़ा थोड़ा बता दे रहा हूं। आगे देखेंगे दुग्ध क्षरण क्या होता है। दुग्ध क्षरण, तो दुग्ध क्षरण क्या होता है? तो एन के अंदर कूपिका के चारों ओर कैपिलरीज में रक्त का प्रवाह होता है। कूपिका के अंदर चारों ओर क्या होता है? कैपिलरीज में रक्त का प्रवाह होता है। दूध एवं रक्त की संरचना लगभग एक समान। इस रक्त में उपस्थित विभिन्न अवयवों को दूध के अवयवों में बदल देता है। इस प्रकार से ल्यूमेन से दूध के विभिन्न अवयव रक्त से आकर एकत्र हो जाते हैं। इसी अवस्था को मिल्क सेक्रेशन या दुग्ध क्षरण कहते हैं। तो दुग्ध क्षरण भी आप लोग समझ गए होंगे। उम्मीद करते हैं हमने जितना बताया आप लोग समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।